इस वीडियो में पढ़ेंगे आज हम इम्पोर्टेंट सिनोनिमस। क्लास है बीए थर्ड सेम। इम्पोर्टेंट इसमें दिए गए हैं सारे सारे चैप्टर्स के नहीं हैं। टोटल फोर्टी हैं ये। फर्स्ट है शाइन, इसका मतलब होता है चमकना। इंग्लिश में इसका सिनोनिम होगा ग्लो। सेकंड है विंड्स, विंड्स मीन्स होता है हवा, सिनोनिम होगा एयर। तीसरा है लवली, मीन्स सुंदर, प्रिय, सिनोनिमस सिनोनिमस ब्यूटीफुल। फोर्थ है पजेशन, पजेशन का मतलब होता है किसी चीज़ पर अधिकार और इंग्लिश में इसका सिनोनिम है कंट्रोल। पांच का है टेम्परेट, टेम्परेट होता है बीच बीच का, ना ज़्यादा हाई ना ज़्यादा लो। जैसे मौसम होता है ना ज़्यादा गर्मी ना ज़्यादा सर्दी, सुहावना कहते हैं ना बीच का, इसका सिनोनिम है माइल्ड। सिक्स है और इम्पोर्टेंट भी है रूड। रूड जिसका स्वभाव सख्त हो उसको कहते हैं हम रूड, और इंग्लिश में इसका सिनोनिम है इम्पोलाइट। पोलाइट मीन्स होता है विनम्र और इम्पोलाइट मीन्स जो स्वभाव में सख्त हो, गुस्से में बात करता है उसको भी रूड बोल देते हैं कई बार। सेवन का है आसान है ग्रेट, इसका मीनिंग आपको पता ही है, इसका सिनोनिम है ग्रैंड। आठ का है प्राइड, सम्मान, सिनोनिम होगा ओनर। नौ का है डाउट, संदेह, शंका, और इसका इंग्लिश में होगा सस्पिशन। नेक्स्ट वर्ड है प्रे, प्रे का मतलब होता है शिकार, इंग्लिश में इसका सिनोनिम होगा विक्टिम। इलेवेंथ ग्लोरी, इंपॉर्टेंट है ये भी बहुत ज़्यादा। ग्लोरी का मतलब महानता, शान, सिनोनिम होगा इसका ग्रेटनेस। ट्वेल्व का जेस्ट, जेस्ट का मतलब होता है मजाक, और इंग्लिश में तो इसका ये बेहद आसान है जोक। थर्टीन का रिडल, पहेली, सिनोनिम होगा इसका पजल, रिडल भी बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में। फोर्टीन का फ्रेटेड, सजा हुआ, इंग्लिश में दूसरा इसका जो सिनोनिम है वो होगा डेकोरेटेड। डेकोरेट मीन्स होता है सजाना और डेकोरेटेड उसी से बना है। वेल, वैसे तो वैली होता है ये, लेकिन वेल भी होता है। घाटी, जिसका मतलब क्या होगा घाटी, और इंग्लिश में दूसरा सिनोनिम डेल। सिक्सटीन का है पैंग्स, पैंग्स का मतलब होता है दर्द, और ये वर्ड बहुत बार हम यूज़ भी करते हैं बोलचाल की भाषा में भी, पेन, इंग्लिश में इसका जो सिनोनिम होगा वो है पेन।
सेवनटीन का है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फॉरबेड। फॉरबेड होता है मनाही, पाबंदी, और ये वर्ड भी हम बहुत बार यूज़ करते हैं, बैन। बैन लगाना, पाबंदी लगाना किसी चीज़ पे, बैन। एटीन का फॉरलोन। फॉरलोन होता है एकांत, सुनसान, और इंग्लिश में ये भी आसान है, इसका जो सिनोनिम है वो भी लोनली। नाइनटीन का ग्लिम्पसेस, दृश्य, और इंग्लिश में इसका सिनोनिम होगा सीन्स। ट्वेंटी पावर्स। पावर्स का मतलब है ताकत, बल, और ये भी आसान है forces. Twenty one bare. Bare, bare means होता है बिना ढका हुआ, और सिनोनिम होगा इसका अनकवर्ड। देखो कवर्ड का मतलब होता है ढका हुआ और अनकवर्ड बिना ढका हुआ। और आपके ही सिलेबस में कुछ सफिक्स और प्रेफिक्स होते हैं, तो प्रेफिक्स के बारे में मैंने आपको एक दिन बताया था कि प्रेफिक्स उन लेटर का ग्रुप होता है जो वर्ड के आगे लगते हैं और उसका मीनिंग शायद चेंज भी हो जाए। जैसे देखो कवर्ड के आगे अन लगते ही ये क्या हो गया, अनकवर्ड, जिसका मतलब क्या होता है बिना ढका हुआ, और इस अन को हटा दें हम तो कवर्ड, कवर्ड का मतलब होता है ढका हुआ। तो ये था इसका प्रेफिक्स, अन प्रेफिक्स है। ट्वेंटी टू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मेलोडीज़। मेलोडीज़ मीन्स होता है गीत, इंग्लिश में हम जिसको कहेंगे सॉन्ग्स। ट्वेंटी थ्री ग्रीव, दुख, सिनोनिम होगा सोरो। ट्वेंटी फोर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मेडन। क्या आपको पोएम भी याद आ रही है, कौन कौन सी पोएम्स में आए थे ये वर्ड्स? मेडन, मेडन मीन्स होती है अनमेरिड गर्ल, अविवाहित लड़की। एक्सटेसी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अच्छा वर्ड है। एक्सटेसी होती है बहुत ज़्यादा खुशी, इंग्लिश में दूसरा इसका वर्ड है ब्लिस। डेसोलेट, डेसोलेट एकांत, सूना, पहले लोनली, पहले भी आया है ये वर्ड, डेसोलेट फर्स्ट टाइम है, लेकिन लोनली पहले भी किसी का सिनोनिम रह चुका है। ट्वेंटी सेवन कमांड्स, कमांड्स आदेश और सिनोनिम होगा ऑर्डर्स। ये कौन सी पोएम में आया बता सकते हो? ये आया था my last duchess में। स्टूप झुकना और सिनोनिम होगा इसका बैंड। ट्वेंटी नाइन प्रीटेंस बहाना, प्रीटेंस मीन्स क्या होता है बहाना, और इंग्लिश में इसका बहुत आसान सिनोनिम है एक्सक्यूज़। थर्टी फॉल्स, ये आते भी है ना कई बार ट्रू और फॉल्स बताओ, फॉल्स मीन्स होता है असत्य, और ये भी जो नेक्स्ट सिनोनिम बनाया है प्रेफिक्स का यूज़ करके बनाया है, ट्रू के आगे एन लगा दिया, क्या बन गया अनट्रू, असत्य। थर्टी वन सोरो दुख, ग्रीफ। बिसाइड पास में, नियर। फियर डर, होरो ओ।
थर्टी फोर हेवन, स्वर्ग, और इसका जो दूसरा सिनोनिम है वो है पैराडाइज, सेम मीनिंग वाला word paradise. Thirty five joy, खुशी, हैप्पीनेस। थर्टी सिक्स टायरलेस, टायरलेस का मतलब होता है अथक, बिना थके हुए, एक एनर्जेटिक वे से, बहुत ऊर्जा के तरीके से मतलब कुछ काम करना बिना थके हुए, और उसका जो सिनोनिम है वो है एनर्जेटिक, उत्साहित रूप से, जिसमें एनर्जी की कोई कमी या थकावट ना लगे, ऐसा एनर्जेटिक। वाइडनिंग, और बड़ा होते जाना, चौड़ा होते जाना, और इसका सिनोनिम है ब्रॉडन। थर्टी एट मिडवे, मिडवे होता है बीच का, जिसको इंग्लिश में कहेंगे मिडल। ल्यूमिनस, ल्यूमिनस का मतलब होता है चमकना, जैसे स्टार चमकते हैं ना, तारे, और चमकना की इंग्लिश आपको पता ही है, दूसरा वर्ड क्या होता है, शाइनिंग। फोर्टी का और लास्ट है टिंकलिंग, बजना, और बजना की इंग्लिश भी आपको पता है रिंगिंग, बेल से याद आ गया होगा आपको, रिंगिंग, बजना। तो ये थे forty synonymous B A third, B A sorry B A second third semester के। कुछ और वीडियो जाएंगे स्टूडेंट्स, आपने कमेंट्स में बताया था, लेकिन थोड़ा बहुत टाइम लग जाता है, तो पेशेंस रखना, धैर्य रखना। इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि और वीडियोज आप तक पहुंच सके और उन, उनका भी कुछ फ़ायदा आपको मिल सके।